खबरों मेहदम सबसे पहले हम रेवा इंडिया नियूस हम नहीं हमारी खबरें बोलती हैं देखें कमलेस मिश्टा के साथ तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ कमलेश मिश्रा और आप मेरे साथ देख रहे हैं रेवा इंडिया नियूज तो चलिए देखते हैं आज की आखबर नहीं सुन रहे सरपन सचू ग्रामिन पहुंचे जिला कलेक्टेट जिला कलेक्टर से अपनी समश्या बताने मामला मवई जनपत के अंतरदगत ग्राम गोरकपुर के ग्राम पंचे सिंगोरी का है जहां के ग्रामिनों ने जिला कलेक्टेट पहुंच कर जिला कलेक्टर से बताया कि हमारे गाउं में पानी की समश्या है ना तो विजली है ना अगनवाडी है जिसको लेकर हमने कई बार संबंदित अधिकारियों से आवेदन निवेदन किया मगर किसी ने भी हमारी समश्या की और ध्यान नहीं दिया मजबूरन आज हमें जिला मुख्या लाया कर जिला कलेक्टर से अपना दुख्रा रोना पड़ा वहीं जिला कलेक्टर हर्ष्टा सिंग ने भी ग्रामणों की समश्या सुन उसे सीघ्र हल कराने का आश्वाशन दिया है जिला कलेक्टर पहुंचे हैं हम जिला कलेक्टर पहुंचे । कम कम 25 कि लिए हमारे ओध में इसको लेकर आए है तो हम पानी के लिए जाते हैं, दो किलिमर्ट जाते हैं, पानी के लिए नल खुदाया है, हमारे महला में, तेरवा वार्ड में, नल खुदाया है, लेकिन वहां से दूर ले गया गया है, नल खुद कर लिए, पानी को, और हमें नहीं मिल रहा है, हमारे वार्ड में फूप है, बनाय गया है बच्चे जाते हैं पढ़ने दूर तो उन्हें परिशानी होता है और बिजली तूरे गाव में बिजली लग गया है दस बारा घर छूट गए हैं तो इस समस्य को लेकर आए हैं अभी आप लोगो ने कलेक्टर मेडम को अवेरन दिया है क्या बुला कलेक्टर अगर फिर भी जो है आप लोग इससे पहले भी गए होंगे अपनी समस्या को लेकर जिम्मेदार अधिकारी के पास सर्पंस अच्यों किसी के पास गए यह सर्पंस से बोले तो हां करवाएंगे ऐसा करवाएंगे लेकिन कुछ नहीं हुआ और जनलपाद में भी गए वो भी कुछ नहीं सुनाई दिया और हेल्प लाइन भोबाल भी किये तो रुकों हो जाएगा कार रुकों हो जाएगा कार ऐसे ही बोले अगर अब भी अगर आपकी समस्या का समाधान नहीं होता जिला कलेक्टेट पहुँचके कलेक्टर मेडम से मिलके तो अगला जो है कदम ग्रा जाम करेंगे एक कल परसों तो हो गया था ताला लगा दिए थी हम ताला लगा दिए लिगिन भिच्चा टी आई साब आके खने वाले आके और हम धंकी दे करके उल्टा भगवा दिया और ताला खुल आके फिर पानी खोल दिए पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट प जाम कर दो हुआ कर दिए लिए घ।